जय हिंद, आप सभी का स्वागत है Invicta Defence Excellence Academy पर। आज मैं आप सभी को बताने जा रहा हूं AFCAT Exam और CDS exam, जो कि आपका AFCAT जो है 9, 10 और 11 अगस्त को होने वाला है और CDS जो है आपका फर्स्ट ऑफ सितंबर 2024 को होने वाला है। इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या रहेगा वो मैं आप सभी को समझाने जा रहा हूं, तो इस चीज को बहुत ध्यान से समझना। पहली चीज तो जो आपका AFCAT है साल में दो बार कराया जाता है, ठीक है, और जो आपका CDS है कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज, जो ये एग्जाम है ये भी साल में दो बार कराया जाता है। इस बार ये अगस्त नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ को पेपर होगा आपका, और ये जो पेपर है आपका फर्स्ट ऑफ सितंबर को है, ठीक है। गर्ल्स जो है AFCAT वो भी दे सकती है और CDS है गर्ल्स दे सकती है, लेकिन वो सिर्फ OTA को टारगेट कर, कर सकती है कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज में, CDS में। अगर मैं स्टेजेस की बात करता हूं तो स्टेजेस क्या है अपनी, तीन स्टेजेस में पेपर को जो है अपना बांटा गया है। फर्स्ट अपना रिटन एग्जाम होता है जो कि वन डे एग्जाम है, फिर एसएसबी होती है आपकी, पेपर रिटर्न क्लियर करने के बाद आपकी एसएसबी होती है, फिर एसएसबी के बाद आपका मेडिकल होता है। और जो लेवल है इधर, जो AFCAT का जो लेवल है वो बहुत ही इजी लेवल का पेपर आता है आपका, ठीक है। बिल्कुल बेसिक्स अगर आपके क्लियर है, बेसिक्स फंडामेंटल्स आपके क्लियर है, तो आप आराम से AFCAT को एक से दो महीने में टारगेट करके बहुत अच्छे नंबर अचीव कर सकते हो। वहीं अगर मैं बात करता हूं किसकी, CDS की बात करता हूं, तो यहां पे भी तीन स्टेजेस में पेपर आपका बांटा गया है। फर्स्ट आपका रिटन एग्जाम होगा जो कि वन डे एग्जाम है ये भी आपका, ठीक है। दूसरा आपका एसएसबी है और फिर आपका मेडिकल है। अगर मैं देखा जाए तो आपका सिर्फ जो टेन परसेंट रोल रहता है वो हमेशा CDS हो चाहे AFCAT हो, टेन परसेंट रोल रहेगा आपका रिटन एग्जाम का। बाकी नाइंटी परसेंट आप सभी को पता है एसएसबी पे डिपेंड करता है कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग क्या है, एसएसबी है। और SSB one of the best academy जो ऑल ओवर राजस्थान इंडिया में है, उसकी है Invicta Defence Excellence Academy. तो अगर आप तैयारी करना चाहते हैं एसएसबी की तो आप प्लीज हमारी एकेडमी को ज्वाइन करें। अब इसकी बात करते हैं लेवल, यहाँ पे बहुत इजी रहता है, इजी टू मॉडरेट मान लीजिए। यहाँ जो लेवल है पेपर का वो मॉडरेट टू टफ हो जाता है। यहाँ पे आपको बहुत अच्छी नॉलेज रखनी होगी। CDS में अगर आपके पास बहुत अच्छी नॉलेज है तभी आप इस पेपर को क्रैक कर सकते हैं। आपको बिल्कुल प्रॉपर गाइडेंस चाहिए होगी, प्रॉपर आपको वेज चाहिए होंगे, तभी इस पेपर को आप क्रैक कर सकते हैं। वहीं इसकी अगर मैं बात करता हूं तो ठीक गाइडेंस, बेसिक नॉलेज आपको होगी तो आप इसको आराम से टारगेट कर सकते हैं और दो से ढाई महीने में आराम से इस पेपर को क्लियर कर सकते हैं। अगर मैं इसकी बात करता हूं, यहां पे आपकी कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं होती है, बट अगर मैं इधर बात करता हूं CDS की तो यहां पे आपकी सेक्शनल कट ऑफ भी देखी जाएगी। मतलब यहां पे आपके कितने पेपर होते हैं, इंग्लिश का एक पेपर होगा, जीके जीएस का एक पेपर होगा, मैथ्स का एक पेपर होगा। वहीं अगर मैं बात करता हूं तो इंग्लिश, जीके जीएस, रीजनिंग और आपकी मैथ्स होती है, ठीक है, पेपर में। तो यहां पे क्या होगा, ऐसा नहीं होगा कि सेक्शनल वाइज कट ऑफ जाए, इंग्लिश के अलग कट ऑफ जाए, जीके जीएस के अलग कट ऑफ जाए, रीजनिंग के अलग कट ऑफ जाए, मैथ्स के अलग कट ऑफ जाए। यहाँ पे आपका ओवरऑल जो पेपर में नंबर आ रहा है उस हिसाब से कट ऑफ होगा। बट यहाँ पे आपका इंग्लिश में आपको एक पर्टिकुलर नंबर लेकर के आने पड़ेंगे। जीके जीएस में भी आपको एक फिक्स नंबर है कि इससे ऊपर तो आपको नंबर लाने ही पड़ेंगे, और मैथ्स में भी आपको क्या करना पड़ेगा, एक फिक्स नंबर होगा, उससे आपको नंबर ज्यादा लाने पड़ेंगे। मतलब इसको क्या बोलते हैं, सेक्शनल कट ऑफ बोलते हैं। तो सेक्शन वाइज कट ऑफ जाती है इसकी, बट यहाँ पे ऐसा है कि यहाँ पे सेक्शन वाइज कट ऑफ नहीं जाएगी। दूसरी चीज, यहाँ पे सिर्फ सौ क्वेश्चन होंगे और आपको दो घंटे मिलेंगे। AFCAT में सिर्फ सौ क्वेश्चन होंगे और आपको कितने, दो घंटे मिलेंगे। अगर मैं इंग्लिश की बात करता हूं तो इंग्लिश में आपके तीस क्वेश्चन होते हैं। इंग्लिश में कितने, तीस क्वेश्चन होते हैं, जो कि नाइंटी मार्क्स का होता है। और जीके जीएस की बात करते हैं अपन तो पच्चीस क्वेश्चन होते हैं जो कि पचहत्तर मार्क्स का होता है। अगर मैं रीजनिंग की बात करता हूं तो इसमें भी लमसम आपके पच्चीस क्वेश्चन आते हैं जो कि पचहत्तर मार्क्स के होते हैं। और अगर मैं मैथ्स की बात करता हूं तो मैथ्स में आपके बीस क्वेश्चन होते हैं और साठ मार्क्स के ये आते हैं। तो टोटल आपका यहाँ पे सौ क्वेश्चन बनता है और सौ क्वेश्चन का आपका तीन सौ नंबर का पेपर होता है, ठीक। तो एक बार आप वो भी चेक करिएगा कट ऑफ कितनी गई थी लास्ट ईयर की, उस हिसाब से आप यहाँ पे मार्क्स को टारगेट करिएगा जो कि आपका आने वाला पेपर है उसमें। यहां पे क्या है, बहुत अच्छी नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है। अगर मैं यहां की एक बार नेगेटिव मार्किंग की बात करता हूं तो आपका पॉजिटिव तीन नंबर का है और नेगेटिव आपका माइनस वन नंबर होगा। बट अगर मैं यहां बात करता हूं इंग्लिश, ठीक है, एक सौ बीस क्वेश्चन आएंगे और सौ मार्क्स की इंग्लिश होगी आपकी। जीके जीएस की अगर मैं बात करता हूं तो ये एक सौ बीस क्वेश्चंस होंगे यहाँ पे। जीके जीएस के कितने क्वेश्चन होंगे, एक सौ बीस क्वेश्चंस होंगे और जो कि सौ मार्क्स के होंगे आपके। दो घंटे का यहाँ पे इंग्लिश का टाइम मिलेगा आपको, दो घंटे का आपका क्या होगा, जीके जीएस का टाइम मिलेगा और मैथ्स का आपको दो घंटे का टाइम मिलेगा। और मैथ्स सिर्फ वही लोग टारगेट करते हैं जो आप किसको टारगेट कर रहे हो, अगर आईएमए और आईएनए को टारगेट कर रहे हो। और मैथ्स जो होगा, जो ओटीए वाले बच्चे होते हैं उनके लिए मैथ्स नहीं होता है। जो ओटीए होता है, जो बच्चे ओटीए को टारगेट कर रहे होते हैं वो मैथ्स उनके लिए कंपलसरी नहीं होता है। बट अगर आप टारगेट कर रहे हो आईएमए, आईएनए, ठीक है, एयरफोर्स को, तो आप क्या करना पड़ेगा, आपको मैथ्स देना पड़ेगा और मैथ्स आपके सौ क्वेश्चन होंगे, दो घंटे का पेपर होगा और सौ मार्क्स का आएगा। बट अगर मैं यहां बात करता हूं तो टोटल ही आपका सिर्फ दो घंटे का पेपर होगा। अगर मैं यहां देखूं तो आपका छह घंटे का पेपर होगा। ये एक वन डे एग्जाम है और ये भी एक वन डे एग्जाम है। इसके बाद आपका एसएसबी होता है। अगर मैं AFCAT की इंग्लिश की बात करूं तो आपको पता है इंग्लिश तीन चीजों में डिवाइडेड होती है कंपटीशन में। पहला आपका वोकैब होता है, दूसरा आपका कॉम्प्रिहेंशन होता है, तीसरा आपका ग्रामर होता है। बट अगर मैं यहां बात करूं इंग्लिश की तो इंग्लिश सिमिलर ही होगी, वोकैब, कॉम्प्रिहेंशन और आपका ग्रामर होगा, ठीक है। बट इसका थोड़ा लेवल ठीक आता है, ठीक है, और इसका लेवल इजी टू मॉडरेट मान सकते हैं, बट इसका मॉडरेट टू टफ की तरफ जाता है लेवल। अगर मैं जीके की बात करता हूं तो इसकी इजी जीके आती है, वन लाइनर जीके होगी, ठीक है। आराम से आप अभी भी पढ़ना चालू करेंगे, इक्कीस दिन है, इसमें आप आराम से पिचहत्तर में से पचहत्तर नंबर में से पच्चीस तीस नंबर ग्रैब कर सकते हो। अगर आपको पता हो क्या कि स्टैटिक पोर्शन में कितने क्वेश्चन पूछ रहा है और क्या क्या पूछ रहा है। टारगेट करना पड़ता है चीजों को, तब जाकर के आप नंबर अचीव करते हो। हिस्ट्री के दो तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पॉलिटी के दो तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जियोग्राफी के तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, डिफेंस से रिलेटेड आपको पता है तीन से दो तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और आपका जो मोस्टली है स्टैटिक जीके से पूछा जाएगा, और स्टैटिक जीके में भी आप अगर पेपर को पेपर को ढंग से एनालाइज करोगे तो आप खुद पाओगे उसमें क्या मिलेगा, आर्ट एंड कल्चर मिलेगा, स्पोर्ट्स मिलेगा, ऑथर्स हो गए, अवार्ड्स हो गए, कंट्रीज एंड their Capitals हो गई, ठीक है। तो इस तरीके अगर आप स्टैटिक जीके पे जाओगे तो कम से कम छह क्वेश्चन मिलते हैं, मतलब अठारह नंबर तो आपके यही हो गए। तो आप इस तरीके से जीके को भी टारगेट कर सकते हैं। बाकी पर्टिकुलर हर सब्जेक्ट की एक प्रॉपर वीडियो आने वाली है इस चैनल पर, तो इसको जरूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों तक दोस्तों तक पहुंचाएं। अब मैं अगर इधर बात करता हूं CDS में, तो मैंने आपको क्या बताया इंग्लिश। अगर ये मेरी यहां पर कितने क्वेश्चन होंगे इसमें 120 क्वेश्चन होंगे, तो उसका सिंपल सा मतलब होता है आपको दो घंटे में सॉल्व करने हैं, तो उसका सिंपल सा मतलब ये होता है कि आपकी बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, तब जाकर के आप वो दो घंटे में इंग्लिश को बना पाओगे। बाकी वोकैब, कॉम्प्रिहेंशन, ग्रामर हो गई आपकी। अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ तो जीके और जीएस की, ये बहुत प्यारा लेवल का आता है। यहाँ पे आपको एनसीईआरटीज भी कवर करनी पड़ेगी। यहाँ पे आप अगर कोई वन लाइनर बुक भी उठा लोगे तो उससे भी आप हो सकता है कि अच्छे नंबर स्कोर कर लो। बट अगर यहाँ पे मैं देखूं तो यहाँ पे बहुत अच्छे लेवल की और बहुत वास्ट इसका कोर्स है, तब जाकर के आप उसको कंप्लीट करोगे, कोर्स को कंप्लीट करोगे, तब जाकर के आप यहाँ पे अचीव कर पाओगे अच्छे नंबर। मैं क्या बोलना चाहता हूं आपका, आपको पहले पता होना चाहिए कि जीके में पूछ क्या रहा है। तो अगर अगर आप 2024 का पेपर देखोगे, जो फर्स्ट पेपर हुआ था, उसमें एंशिएंट हिस्ट्री से बहुत अच्छे क्वेश्चंस पूछे गए थे, इकोनॉमिक्स बहुत अच्छा पूछा गया था, और अगर आप देखोगे फिजिक्स भी बहुत अच्छा पूछा गया था, और स्टैटिक अगर आप देखोगे उसमें तो आपका जो करंट पे बेस्ड था वो पूछा गया था। तो इस तरीके से आप इसको भी टारगेट कर सकते हो। और करंट अफेयर्स इसमें आठ से नौ महीने की मोस्टली यही पूछी जाती है, और डिफेंस से रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चंस करंट के जो हैं वो भी आपको पढ़ने पड़ेंगे, देखना पड़ेगा उसके बारे में भी। अगर मैं AFCAT की बात करता हूं मैथ्स की, और एफ CDS की बात करता हूं किसकी, मैथ्स की, दोनों का कंपैरिजन देखें तो यहां पे सिर्फ 20 क्वेश्चन आएंगे, और अगर मैं यहां बात करता हूं CDS में तो 100 क्वेश्चन आएंगे, जो कि आपके कितने नंबर के होंगे, 100 नंबर के होंगे। यहां पे 20 क्वेश्चन आएंगे जो कि क्या होंगे, 60 मार्क्स के होंगे। अगर मैं यहां बात करता हूं तो सिर्फ और सिर्फ आपका क्या आ रहा है, अर्थमेटिक आ रहा है। मतलब अगर मेरी बेसिक मैथ्स टेंथ की भी क्लियर है तो भी मेरे को यहाँ पे कम से कम आराम से मैं 40 से 50 मिनट दो घंटे के पेपर में बचा सकता हूं मैथ्स के लिए, और उसको सॉल्व कर सकता हूं, तो आराम से भी इसको मैं सॉल्व कर सकता हूं। मतलब वन गो में मैं इसके आराम से 10 से 15 क्वेश्चन बना सकता हूं। इस लेवल की आपकी यहाँ पे AFCAT की मैथ्स होगी। बट अगर मैं यहां बात करूं तो यहां पे तो सिर्फ अर्थमेटिक थी, AFCAT में सिर्फ अर्थमेटिक थी। बट अगर मैं CDS की बात करता हूं तो CDS में क्या होगा, मॉडरेट टू टफ लेवल पे पेपर जाएगा आपका, और अर्थमेटिक तो होगी बट एडवांस मैथ्स भी होगी। अगर देखा जाए तो ज्योमेट्री के 10 से 12 क्वेश्चन, ये क्वेश्चन जो है सब वेरी करते हैं, थोड़ा ऊपर थोड़ा नीचे, किसी चैप्टर में ज्यादा किसी में थोड़ा कम, तो इसका आप ध्यान रखिएगा। मेंसुरेशन आपका बहुत प्यारा लेवल का पूछा जाता है CDS में, मतलब ये जो एडवांस मैथ है ना, ये तो बहुत ही अच्छे लेवल की पूछी जाती है।
और ये आप तभी क्रैक कर सकते हैं जब आपको प्रॉपर गाइडेंस, प्रॉपर नॉलेज और प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग है मैथ्स की, तभी जाकर के आपका CDS क्रैक होगा। इसमें बहुत मेहनत लगती है, पहले जैसा नहीं रहा कि आप आए दो महीने पढ़ा हो गया आपका। प्रॉपर आपको नॉलेज चाहिए होगी तब जाकर के आप पेपर क्रैक कर पाओगे CDS का। CDS की चाहे इंग्लिश हो, चाहे जीके हो, चाहे मैथ्स हो, प्रॉपर गाइडेंस के बिना बहुत मुश्किल होता है इसको क्रैक करना। बिल्कुल अगर आपके पास गाइडेंस सही है तभी जाकर के आप इस पेपर को क्रैक कर सकते हैं। तो मैं क्या बोलना चाहता हूं, ज्योमेट्री आपकी क्या है, 10 से 12 क्वेश्चन, ये थोड़े ज्यादा भी हो सकते हैं, थोड़े कम भी हो सकते हैं। मेंसुरेशन आपका 14 से 15 क्वेश्चन पूछता है, ट्रिग्नोमेट्री आपके 15 से 16 क्वेश्चन आते हैं, एल्जेब्रा के आपके 12 से 14 क्वेश्चन आते हैं और नंबर सिस्टम के आपके 12 से 13 क्वेश्चन आते हैं। एक प्रोबेबिलिटी इधर भी होगा, एक प्रोबेबिलिटी इधर भी होगा, ठीक है, इधर स्टेट्स भी होगा। अगर मैं इधर बात करता हूं तो आपका percentage, profit and loss, discounts, time, time and work, pipe and cistern, TSD का मतलब हो गया आपका time, train and speed, distance हो गया, SICI हो गया, नंबर सिस्टम हो गया, प्रोबेबिलिटी हो गया, ratio and proportion, mixture and averages हो गया आपका। तो ये आपका सिर्फ अर्थमेटिक पोर्शन होगा जो कि बहुत बेसिक लेवल का होता है। बट अगर मैं यहीं बात करूं मैथ्स की तो ये बहुत डिटेल में चाहिए होता है, इसकी प्रॉपर गाइडेंस चाहिए होती है और उस प्रॉपर गाइडेंस के लिए आप Invicta को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर मैं AFCAT की बात करता हूं तो AFCAT में रीजनिंग होती है, 25 क्वेश्चंस होते हैं रीजनिंग के और 75 मार्क्स की होती है। और अगर इस रीजनिंग की भी मैं बात करूं तो आप वन गो में 22 क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हो। बाकी के आपके जो तीन क्वेश्चन होंगे वो किस पे होंगे, वोकैब पे होंगे, थोड़ी आपकी नॉलेज पे होंगे कि आपको जीके की कैसी नॉलेज है, कैपिटल्स, कंट्रीज की कैपिटल्स कैसी है, उसके बारे में क्वेश्चन हो सकते हैं। मतलब 22 क्वेश्चन आपके ऐसे हैं जो कि आप वन गो में अटेम्प्ट कर सकते हो। ये आपकी रीजनिंग है जिसमें वर्बल नॉन वर्बल दोनों रीजनिंग्स आएगी। तो आप देख सकते हो इसको भी 10 से 12 टॉपिक होंगे। अगर आप इसकी तरीके से प्रैक्टिस भी करोगे तो भी आराम से आप इसमें 25 में से 25 क्वेश्चन बनाना चालू कर दोगे अभी से भी। और अगर मैं CDS की बात करता हूं तो CDS क्या है, इसमें आपकी कोई रीजनिंग नहीं है। CDS में सिर्फ आपका क्या है, इंग्लिश है, जीके है और मैथ्स है, जो मैंने यहां पे बताया, यहां पे बताया इंग्लिश है, जीके जीएस है और मैथ्स है। और यहां पे क्या है आपका, इंग्लिश भी है, जीके जीएस भी है, रीजनिंग भी है और मैथ्स है। तो कुल मिला के बात यह है, अगर मैं दोनों पेपर का कंपैरिजन करूं, ये थोड़ा इजी रहता है बट ये मॉडरेट टू हाई लेवल पे जाता है। और इसके लिए, इसके लिए आपको प्रॉपर पढ़ाई, प्रॉपर गाइडेंस सब कुछ चाहिए होगी। मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि इसमें भी आपको गाइडेंस वगैरह नहीं चाहिए, बट हाँ इसमें अगर आप थोड़ी सी मेहनत करेंगे, बेसिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करेंगे चीजों की, तो आप खुद से भी क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। मेहनत करेंगे तो दो ढाई महीने लगेगा, बट इसमें आपको बहुत कुछ चाहिए होगा, proper guidance, proper techniques, proper tricks, proper हर चीज चाहिए होगी आपकी, तब जाकर के आप इस पेपर को क्रैक कर पाओगे। और उसके बाद आपका एसएसबी तो है ही। तो ये दो पेपर थे जो मैंने आपको समझाया, ठीक है।
I hope आपको समझ में आया होगा दोनों में डिफरेंस क्या है, दोनों के पेपर में डिफरेंस क्या है, इधर क्या सीन है, इधर क्या सीन है। इधर आपको समझ में आया होगा कि पेपर इतना टफ नहीं आता है, इधर समझ में आएगा आपको कि भाई टफ है। अगर आप प्रीवियस ईयर 2024 का फर्स्ट पेपर उठा के देखोगे आपको समझ में आएगा कि टफ है और बहुत मेहनत भी लगेगी उसके लिए। यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ आप बेसिक अंडरस्टैंडिंग्स डेवलप करो, अपने बेसिक्स को स्ट्रॉन्ग करो और मेहनत करो, आराम से इस पेपर को दो से तीन महीने में टारगेट करोगे तो आराम से निकल जाएगा। बट इस पेपर में मेहनत लगती है भाई, बहुत मेहनत लगेगी, तब जा करके ये पेपर आपका क्लियर होगा। तो ये थी वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों तक पहुंचाना, इसको शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को हमारे। अब इस चैनल पे बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं, इंग्लिश की पूरी स्ट्रेटेजी बताई जाएगी, मैथ्स की पूरी स्ट्रेटेजी बताई जाएगी कि CDS को किस तरीके से टारगेट करना है, AFCAT को किस तरीके से टारगेट करना है, ठीक है, और इंग्लिश, जीके, जीएस, फिजिक्स वगैरह सब हर एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट की आपको क्या बताई जाएगी, इस पे स्ट्रेटेजीज बताई जाएगी कि किस तरीके से आपको टारगेट करना है हर सब्जेक्ट को। तो इस चैनल पे जुड़े रहिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, have a great day, take care.